दोस्तों नमस्कार। मैं डॉक्टर अशोक कुमार मंगलेश, चरखी दादरी, हरियाणा। आज 29 जुलाई 2020 के अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार के विषय रूपा जीवा जीवन विमर्श विषय को लेकर गीना देवी शोध संस्थान भिवानी हरियाणा एवं इंडो यूरोपियन लिटरेरी डिस्कोर्स यूक्रेन के संयुक्त तत्वाधान में आयोजित डॉक्टर विनोद शर्मा जी की अध्यक्षता में डॉक्टर बीज वक्तव्य के साथ और विशिष्ट वक्ता श्री राकेश शंकर भारती, अध्यक्ष इंडो यूरोपियन लिटरेरी डिस्कोर्स यूक्रेन, professor Sanjay Singh Madar और इस कार्यक्रम की अध्यक्षा, सॉरी, मुख्य अतिथि माई मनीषा महंत, अन्य साथी वक्ता professor Shakuntala, doctor Atula Bhaskar, doctor Shivkaran Mittal ji व अनुपमा श्रीवास्तव। कार्यक्रम के स्वागत अध्यक्ष NARENDER SONI जी और समापन धन्यवाद ज्ञापन करता डॉक्टर नरेश सिहाग जी। आप सभी का सादर नमस्कार, आभार ज्ञापित करता हूँ। वेबिनार पटल पर उपस्थित सभी सुधीजनों का अभिनंदन करता हूँ। मुझे मंच पर वक्तव्य के लिए आप सभी सुधीजनों ने योग्य समझा, उसके लिए भी आप सभी का आभार करता हूँ, विशेष तौर पर संयुक्त मंच विशेषज्ञों का। आज का विषय है रूपा जीवा जीवन विमर्श। विषय बहुत गहन है।
जब मुझे विषय को दिया गया तो इसकी गहनता को देखते हुए मुझे अध्ययन करना पड़ा और अध्ययन के उपरांत जितना मैं इस विषय को जान पाया, लिख पाया, वो आप सभी के बीच साझा कर रहा हूँ। सबसे पहले तो मैंने यही पाया कि जो रूप जीवा विषय में दिया गया है, वो रूप जीवा न होकर रूपा जीवा के तौर पर लिखित में मिला, जिसके प्रमाण हम एक श्रेष्ठ पुस्तक कामसूत्र में पढ़ सकते हैं। रूपा जीवा का अगर नए अर्थ में लें तो इसका अर्थ हम पढ़ते हैं वैश्या या गणिका। दोस्तों, रूपा जीवा जीवन विमर्श विषय को सबसे पहले मैं थोड़ा सा इसको व्याकरणिक तौर पर खोलना चाहता हूँ, जिससे पूरा विषय खुल जाएगा। वैसे मेरे से पहले आदरणीय विनोद तनेजा जी ने बहुत ही विस्तार पूर्वक अपने बीज वक्तव्य में इस विषय को खोला है और हम सब लाभान्वित हुए हैं। फिर भी मैं अपनी तरफ़ से जितना अध्ययन कर पाया उसको, उसका वाचन करना अपना दायित्व समझता हूँ। रूपा जीवा का अर्थ है वैश्या गणिका, जिसमें रूपम, रूप या रंग का एक प्रकार है, जिसे 24 गुणों में से एक माना जाता है। चक्षुर मात्र ग्राह्य जातिवान गुणों रूपम, तर्कशास्त्र में ऐसा लिखा हुआ है। और यह छह प्रकार का है, शुक्ल, कृष्ण, पीत, रक्त, हरित और कपिल। और यदि इसमें चित्र को और जोड़ दिया जाए तो यह सात हो जाते हैं। तो इस तरह से रूपम ये रूप या रंग के छह के बाद चित्र सहित हम सात प्रकार इसके मान सकते हैं। दूसरा शब्द इसके अंदर है जीवा, जिसमें जीव उपसर्ग अच धातु के साथ टाप प्रत्यय में, जिसका अर्थ होता है जल, धनुष की डोरी, पृथ्वी, जीवन के साधन। फिर एक शब्द आता है अगला, जीवन। जीवन में जीव धातु और लूट प्रत्यय के साथ अर्थ बनता है जीवन पद या अस्तित्व। लास्ट जो शब्द है विमर्श, जिसमें वि उपसर्ग मृष धातु और घ प्रत्यय के साथ जो अर्थ उभर कर आता है वो है विचार, विनिमय, सोच विचार, चर्चा करना, परीक्षण करना। तो दोस्तों, रूपा जीवा विमर्श को लेकर जितना मैं सोच विचार कर सका हूँ, उसी को आगे बढ़ाते हुए आपको बताना चाहता हूँ कि रूपा जीवा वेश्या के तीन भेद हैं। तीन भेद में से एक भेद रूपा जीवा है और इसके प्रमाण वात्सायन के काम सूत्र में बहुत ही विस्तार पूर्वक हम पढ़ते हैं, जिसमें नंबर एक पर जो रूपा जीवा का जो भेद हम रखते हैं या वात्सायन के कामसूत्र में जो रखा गया है वो है गणिका। इसका समाज में विशेष मान होता है, यह सुंदर होती है और काम वासनाओं में निपुण तथा राजाओं या रसिक नागरिकों से सम्मान पाती है ये गणिका। इसे केवल काम वासनाओं की शांति के लिए ही नहीं, अपितु काम कलाओं की शिक्षा देने के लिए भी योग्य समझा जाता है। वस्तुतः कला रूप गुणाविना गुणाविनता स्त्री ही गणिका कहलाती है और ललित विस्तार में इसे राजकुमारी को गणिका के समान शास्त्रज कहा गया है। यानी कि राजकुमारियों के समान शास्त्रों की विद्या ग्रहण करने का अधिकार भी गणिकाओं का रहा है। संस्कृत नाटकों में इसे नगर श्री कहा गया है। उदाहरणार्थ भास्कृत मृच्छकटिक की नायिका वसंत सेना भी एक गणिका है। आचार्य चतुरसेन कृत उपन्यास वैशाली की नगर वधु की नायिका अमरपाली भी एक गणिका है। और इसके अतिरिक्त यदि हम वात्सायन के काम सूत्र में पढ़ें तो गणिकाओं की चौंसठ काम कलाओं का वर्णन भी हमें मिलता है। कतिपय उदाहरण अगर मैं दूँ, देना चाहूँ तो जिसमें गाने की कला, बजाने की कला, नाचने की कला, चित्र बनाने की कला, मस्तक के श्रृंगार की कला, जल क्रीड़ाओं की कला, सौंदर्य वृद्धि के प्रयोगों की कला, विनोदा आदि के लिए इंद्रजाल की कला, सौंदर्य वृद्धि के प्रयोगों की कला, विनोद आदि के लिए <clears throat> वह छंद एवं अलंकार रचने की कला, दंड नीति या युद्ध की कला आदि आदि इसमें चौंसठ काम कलाओं का वर्णन किया गया है। नंबर दो पर जो चित्र उभर के आता है वो है रूपा जीवा। रूपा जीवा की अगर विशेषताओं पर हम ध्यान दें तो ये है बेहद सुंदर होती है और इसे केवल काम शांति के लिए ही काम करती हैं ये। सामान्य वैश्या या इसमें केवल यही भेद है कि इसका शरीर अति सुंदर होता है। और उदाहरण के तौर पर अगर हम इसको विस्तार पूर्वक पढ़ना चाहें तो लक्ष्मी नारायण लाल कृत रूपा जीवा नामक उपन्यास में रूपा जीवा के सौंदर्य और इसकी कामुकता का सजीव चित्रण हम पढ़, पढ़ते हैं। नंबर तीन पर रखा गया है कुंभदासी। इसमें कोई खास गुण नहीं होते, यह मात्र पैसा लेकर अपना शरीर किसी को भी बेच देती है, जिसका एकमात्र उद्देश्य रुपए कमाना अथवा जीविकोपार्जन अर्जित करना है। विषय पर जब हम आगे बढ़ते हैं तो वैश्य या वेश्यावृत्ति का जब हम इतिहास उठाते हैं और उसे पढ़ते हैं तो हम पाते हैं कि वेश्यावृत्ति आदिकाल से हमारे समाज में व्याप्त रही है, या ये कहें कि वैदिक काल से इसकी व्याप्ति दर्ज है। सामाजिक यथार्थ रूप में विधि अथवा परंपरा द्वारा इसका नियमन होता रहा है। प्राचीन में यह धार्मिक अनुष्ठानों के साथ संबंध रही है, जिसे हे न समझकर प्रोत्साहित किया जाता रहा है। वेदों, पुराणों, रामायण तथा महाभारत आदि की शताधिक पौराणिक कथाओं में हम इन रूपसी अप्सराओं, कामिनियों, नर्तकियों तथा नगर वधुओं आदि को किसी न किसी रूप में प्राचीन भारतीय समाज साहित्य में सदैव से सम्मानित स्थान पर आसीन पढ़ते और पाते आए। यहाँ तक कि कौटिल्य अर्थशास्त्र ने इन्हें राजतंत्र का अविच्छिन्न अंग तक माना है। साथ ही महानिर्वाण तंत्र में तीर्थ स्थानों में देव चक्कर के समारंभ में शक्ति स्वरूपा वैश्याओं को सिद्धि के लिए आवश्यक माना गया है। अर्थात चतुर, चतुर्वर्ग धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष में से ये रूपाजीवा या गणिका, कुंभदासियाँ, अप्सराएँ, नगरवधुएँ, जो भी हम नाम दें, इनको त्रिवर्ग, धर्म, अर्थ और काम में सिद्धियाँ प्राप्त हैं। और प्रमाणिक तौर पर अगर हम देखें तो खजुराहो और अजंता इसके साक्षात उदाहरण हैं। एक और इस, इस विषय में पढ़ने को मिला कि दाहोद गुजरात के एक छोटे से गांव बाउखा में एक मंदिर है जिसे एक स्त्री संत ने बनवाया था। हालांकि बाद में लोगों ने उसको भी वैश्या कहा था, क्योंकि इसकी बाहरी दीवारों पर काम क्रीड़ा के चित्र खुदे हुए हैं और इसके गर्भ गृह में भगवान शिव पार्वती का चित्र है जो रति क्रीड़ा में रत है। इस प्रकार प्राचीन में सूरत प्रसंग कोई व्यक्तिगत नहीं अपितु सामूहिक कृत्य रहा है। और इस मंदिर को शायद तंत्र शिक्षा की पाठशाला भी माना जा सकता है, जिसे वैश्य या वैश्यावृत्ति जिसे प्राचीन समय में उत्सवों के रूप में भी मनाया जाता रहा है। और एक विशेष उदाहरण आपको याद दिला दें कि इन वेश्याओं की जो श्रेष्ठता का एक विशेष संदर्भ में मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में कानपुर की वेश्याओं ने अपना शरीर बेचकर क्रांतिकारियों की खूब बढ़ चढ़कर जो है मदद की थी। ये एक प्रेरणा स्वरूप और उनकी श्रेष्ठता का प्रमाण हम पाते हैं। इसके बाद मध्य युग में सामंतवाद की प्रगति के साथ साथ इनका भी अलग वर्ग बनता गया और कला प्रियता के साथ काम वासना संबंध हो गया।
कालांतर में नृत्य, संगीत और यौन संबंधों द्वारा जीविकोपार्जन में असमर्थ वेश्याओं को बाध्य होकर जीविका हेतु लज्जा और संकोच को त्याग कर अश्लीलता की दलदल में उस स्तर तक उतरना पड़ा जहाँ पशुता प्रबल है। ये पशुता प्रबल की जो बात है, ये हम आज वर्तमान समय की परिस्थिति के संदर्भ में विचार कर सकते हैं। बाद में <clears throat> इस वेश्यावृत्ति को लेकर स्वामी दयानंद सरस्वती ने भी इसका खूब घोर विरोध किया और इसको दिशा देने की भी भर भरसक प्रयास किए गए उनकी तरफ़ से। और अगर हम भारतवर्ष में वेश्यावृत्ति अथवा वेश्या को लेकर अगर इस संदर्भ में बात करें तो भारत में वैवाहिक संबंध के बाहर यौन संबंध को कतई अच्छा नहीं समझा जाता। वेश्यावृत्ति भी इसके अंतर्गत है। वर्तमान में कानून इसे सामूहिक न मानकर व्यक्तिगत मानता है। इस देह व्यापार की प्रथा का इतिहास अगर हम देखें तो बहुत लंबा है, जो समय के साथ साथ वेश्यावृत्ति के रूप में मशहूर हो गए। भारत में वेश्यावृत्ति या देह व्यापार अगर संविधान के सम्मत हम देखें तो अनैतिक देह व्यापार कानून के तहत आता है, जिसकी हमारा भारतीय संविधान घोर निंदा करता है और इसको जबकि एक स्कॉट वुमेन पूर्व यौनकर्मी डॉक्टर ब्रुक मैग्नानिटी का विचार अगर हम पढ़ें या सुने तो एक अलग ही रूप में ये वेश्या का चरित्र उभर कर आता है। तो डॉक्टर ब्रुक कहती हैं कि वेश्यावृत्ति ने उन्हें आज़ादी का एहसास दिया है। जो लोग इस मामले को दूसरी तरह से देखते हैं, वो दरअसल इस पूरे काम को समझते ही नहीं है। औरतों के अधिकार का झंडा बुलंद करने वालों के एक बहुत बड़े तबके को इस पूरे काम की समझ ही नहीं है। सामाजिक कार्यकर्ता या समाज सुधारकों को लगता है कि सिर्फ़ महिलाएँ ही इस उद्योग का हिस्सा हैं, जबकि इसमें ट्रांसजेंडर या पारलैंगिकों को से लेकर सामान्य या इस तरह के कृत्यों में संलिप्त पुरुष तक शामिल हैं। और ब्रुक के अनुसार दुनिया भर में पुरुष वेश्यावृत्ति का एक बहुत बड़ा बाज़ार है और जिनकी सेवाओं की खरीदार उनके कहने के अनुसार धनवान स्त्रियाँ हैं। यानी कि हम ये मान सकते हैं कि वैश्या शब्द को लेकर हम मात्र स्त्री को जोड़ते रहे हैं, उससे भिन्न पुरुष भी इस वेश्यावृत्ति में पूर्णतः संलिप्त किसी न किसी रूप में हमें मिलता है। और यहाँ मेरा भी ये मानना है कि पुरुषों की भांति स्त्रियाँ भी धोखे या मजबूरी में यह जीवन नहीं जीती। सामान्य स्त्रियों की तरह यह इनका भी आम जीवन है। हाँ, ये अलग बात है कि इस ये जीवन या एक सामान्य गृहिणियों का जीवन, इसमें उतार चढ़ाव या अच्छे बुरे का होना स्वाभाविक है। और अध्यात्म तौर पर अगर हम देखें तो ये नियति है। एक उपन्यास है मोहनदास नैमिषराय जी का, जिन्होंने वेश्याओं पर आधारित यथार्थवादी विचारधारा के साथ लिखा है। और इस उपन्यास की नायिका है मैना, और वो अपने पति या हम ये भी कह सकते हैं कि पुरुष का विरोध करते हुए एक संवाद कहती हैं, तेरे बोलने से क्या होता, मैं रंडी हूँ, सब लोग को मालूम, मैं खुद बोलती मैं रंडी हूँ, और तू मेरा मर्द होके मेरे से ऐसा काम करवाता, मेरी कमाई खाता, मैं रंडी हूँ। यह पुरुष पर एक करारा तमाचा है और ये आप हम सब के लिए एक विषय है कि इस पुरुष को हम क्या कहेंगे। तो स्त्री के सामने अलग-अलग परिस्थितियाँ रहती हैं। हाँ, ये अलग बात है जब वेश्याओं अथवा पुरुषों के एक जैसे काम भी नहीं होते, एक जैसे नाम नहीं, एक जैसी स्थितियाँ परिस्थितियाँ नहीं होती। यहाँ उपन्यास के नायक सुमित को भी वेश्या जीवन और सामान्य भारतीय परिवारों की स्त्रियों में कोई मूलभूत फर्क नजर नहीं आता। वेश्याओं के जीवन, उनकी वाणी, उनका व्यवहार सब आम गृहिणियों जैसा है। वस्तुतः वेश्याएं भी सामान्य स्त्रियों की तरह आम जीवन जीना चाहती हैं, पर ऐसा हो नहीं पाता है। यहाँ प्रश्न उठता है, क्यों?
लेखक मोहनदास का एक कोठे पर जाने का जो अनुभव है, वो भी यही कहता है। लेखक लिखता है कि मैं एक वैश्या के कोठे पर पहुँचने में सफल हो गया था। बीस वर्षीय युवती साथ में दो अन्य पुरुष साथी कोठे पर मौजूद थे। वो तीनों अंगीठी के पास बैठे हुए चाय पी रहे थे। बिल्कुल जैसा आम परिवारों में होता है। उसके माथे पर किसने लिखा था कि उनमें से मादा साथी वैश्या है। उसका स्वभाव भी दूसरी लड़कियों जैसा ही था। फिर परिवार और समाज में एक स्त्री के इर्द गिर्द परिस्थितियाँ ही कुछ ऐसी होती हैं जो उसे कुछ बनने नहीं देती। सिमोन द बोवार ने भी एक जगह लिखा है और वो ऐसे ही नहीं लिखा, वो लिखते हैं कि एक स्त्री पैदा नहीं होती, वह बना दी जाती है। पुरुष के लिए स्त्री मात्र अनुमान है, स्त्री के लिए पुरुष अनुभव है। ये बड़ी बात है कि पुरुष के लिए स्त्री मात्र अनुमान है और स्त्री के लिए पुरुष अनुभव है। रेखा कस्तवार के शब्दों में अगर हम कहें तो औरत की देह के बारे में बोलना आसान है, खासकर मर्द होकर बोलना आसान है, किंतु उसकी देह के बारे में उसकी तरह बोलना आसान नहीं है। बड़ी खास बात रेखा कस्तवार ने लिखी है। और इसी संदर्भ में पुरुषों के अत्याचार से पीड़ित स्त्री आज सोचती है, यह देह उसकी है और अपनी देह का वह चाहे जैसे इस्तेमाल करे। इसी संदर्भ में लेखिका नासिरा शर्मा भी अपनी कहानी अपनी कोख में लिखती है, यह समाज तब तक बलवान बना रहेगा जब तक नारी उसके इशारों पर चलती रहेगी। कोख उसकी है, चयनकर्ता वही है। अगर वह मर्दों को पैदा करना बंद कर दे तो वह इस समाज का क्या होगा? तो इस समाज का क्या होगा? और प्रश्न चिन्ह लगाकर छोड़ देती है। किंतु दोस्तों, आपको हमें इससे थोड़ा आगे बढ़कर सोचना होगा, क्योंकि अगर हम नासिरा शर्मा के संवाद पर विचार करें तो इस समाज की पूरी संकल्पना करना ही मुश्किल बन पड़ता है, क्योंकि स्त्री और पुरुष दोनों ही इस समाज के अविभाज्य अंग हैं, दोनों समाज के परस्पर पूरक हैं। किसी एक के बिना समाज का सहज स्वाभाविक विकास नहीं हो सकता और इस समाज के लिए दोनों का एक समान महत्व है, एक बिना दूसरा अधूरा है। यह अलग बात है कि चीन के एक प्रसिद्ध संत लाओत्से ने एक स्थान पर लिखा है, रहस्यमयी स्त्रीण शक्ति ही स्वर्ग एवं पृथ्वी का मूल स्रोत है। यह सर्वथा अविच्छिन्न ऊर्जा है। निश्चय यह कथन सत्य है, अर्थात अस्तित्व की ऊर्जा अखंड है। इसलिए इस सृष्टि की रचयिता करता एक स्त्री है, पुरुष नहीं। इस अनंत ब्रह्मांड को सिरजने के लिए महागर्भ चाहिए। आप हम सब परिचित हैं इस बात से। और यह शक्ति मात्र स्त्री के ही पास है, मगर पुरुष से इतर नहीं। इसमें पुरुष का होना भी लाजमी है। इसलिए अगर स्त्रियाँ अपनी कोख से मर्दों को जन्म देना बंद कर दें तो इस समाज का क्या होगा? तो इस समाज की कल्पना ही नहीं की जा सकती। आगे बढ़ते हैं। आज हमारे अगर इस साहित्य, संस्कृति और समय के विचलनकारी प्रश्नों में स्त्री शोषण और दमन के प्रति चेतना ने ही स्त्री विमर्श के जन्म और विकास के लिए एक विशाल फलक प्रस्तुत कर दिया है, चाहे वे रूपा जीवा ही क्यों न हो। स्त्रियों में आत्मसम्मान, आत्मचेतना, आत्मगौरव, क्षमता और समान अधिकारों की प्राप्ति की मांग है और इसमें वैध, अवैध, वैवाहिक, अवैवाहिक, सलील, अश्लील, बलात्कार आदि सभी विषयों का समावेश इस विशाल फलक में हम रख सकते हैं। यदि हम वेश्या को लेकर बात करें तो ये विषय ही इतना गहन और व्यापक है कि बड़ा मुश्किल है, क्योंकि एक वैश्या अपने जीवन का सजीव चित्रण जैसा दे सकती है, वैसा चित्रण पुरुष बहुत साधना के उपरांत भी शायद ही कर सके। बड़ा असंभव है। और सही मायने में यदि समाज का आईना हमें देखना है या पढ़ना है कि समाज क्या है तो एक वैश्या से बेहतर कोई नहीं बता सकता, जिसके दर पर नेतादि, हिंदू, मुस्लिम, पंडित, आश्रमों के बाबा या किसी धर्म जात का हो मतलब सभी के सभी इस दहलीज पर अपना माथा टेकते हैं। तो इनसे सुंदर इस समाज का जो आईना है, वो कोई चरितार्थ नहीं कर सकता। यहाँ सबके लिए एक समान खुले दरवाजे हैं, लेकिन यहाँ भी एक प्रश्न उपजता है, एक बड़ी विडंबना के साथ हमारे समक्ष आता है कि वैश्या इस सभ्य समाज के साथ और इसके भीतर रहते हुए भी इस समाज का हिस्सा नहीं समझी जाती, जबकि ये समाज के वहसी दरिंदों, दानवों दुराचारियों को अपने मतलब जो कुकृति हैं, उन सभी को अपने जिस्म की दहलीज पर रोक कर और अपने शरीर की मजबूत ढाल बनाकर उन्हें इन कुकर्मों अथवा बालिंग, बालिकाओं के साथ दुर्व्यवहार करने से काफ़ी हद तक जो है ना, ये वेश्याएँ रोकती हैं। एक मैं तो यही कहूँगा कि बड़ा सदकर्म वेश्या करती है कि जो इन दानवी प्रवृत्तियों के और सीधा कहें तो इन दानवी प्रवृत्ति के पुरुषों के क्रूर प्रहारों को ये अपने सीने पर, अपने जिस्म पर झेलती हैं और हमारी बालिकाओं को कहीं ना कहीं किसी न किसी हद तक दूसरी तरफ तो हमारा ये जो समाज है, इस देह व्यापार को करने वाले जो सेक्स सेक्स जो शब्द है या इसमें जो संलिप्तता है, वो उन सभी को वैश्या कहा जाता है। लेकिन वैश्या शब्द को आमतौर पर एक स्त्री के लिए ही प्रयोग किया जाता रहा है और अब तो हमें ये पढ़ने को और पढ़ने को क्या प्रत्यक्ष देखने को भी मिलता है कि इसमें जो है पुरुष और अन्य जिस तीसरा जो जेंडर है या उससे भिन्न भी अनेक जो है इसमें शामिल हैं, उनको हम देख सकते हैं, प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं।
जो कि इस वेश्यावृत्ति में संलिप्त हैं। और एक और दूसरी तरफ एक सभ्य समाज है या ये जो युवतियाँ हैं, स्त्रियाँ हैं, वो भी अपने शौक को पूरा करने के लिए होटलों आदि में छिपकर इस कारोबार को जो है चलाती हैं, करती हैं। और इस यांत्रिक समाज ने उसको कॉल गर्ल का भी नाम दिया हुआ है। इसलिए ये कहा जा सकता है कि शहर शहर देह व्यापार है, वैश्य है, बस कोठे नहीं है। ये हम देख भी रहे हैं कि छोटे शहरों में कोठों की तादाद नगण्य ही हम पाते हैं। ये मेट्रोपॉलिटिक सिटीज़ में ही हम इन कोठों के नाम सुनते रहे हैं। हाल ही में एक पुस्तक प्रकाशित हुई है, कोठा नंबर चौंसठ, कहानी संग्रह है, जिसमें वैश्याओं के जीवनानुभवों से लबालब है। उसको पढ़कर भी हम इस वैश्या कोठों पर अपना ट्रांस जीवन यापन करने वाली स्त्रियों के जीवन से परिचित हम हो सकते हैं। और अगर पौराणिक काल में देह व्यापार करने वाली स्त्रियों को पर हम बात करें तो उन्हें पौराणिक कथाओं में हमें पढ़ने को मिलता है या पाता है कि उन्हें गणिका तो कभी रूपा जीवा तो कभी कुंभदासी, वारवधु, लोकांगना तथा वीरांगना वीरांगना नहीं, सॉरी, वारांगना भी इन्हें कहा गया है। और जो जो समय बदला और त्यों त्यों ये शब्द भी बदले हैं। वर्तमान में इन्हें हम तवाइफ, वेश्या, रंडी और कॉल गर्ल नामों से जानते हैं। और इनके कार्य भी इन नामों की भिन्नता के साथ साथ इनके कार्यों में भी भिन्नता आई है। और आए दिन हम देखते ही हैं कि स्त्रियों के साथ अत्याचार, बलात्कार और हत्या जैसी जघन्य घटनाएँ घटित होती रहती हैं। शायद इसके पीछे भी पुरुष मानसिकता में समय के साथ परिवर्तन न होना ही होगा। और अगर स्त्री दृष्टि में रूपा जीवा जीवन विमर्श इस सभ्य समाज में अपनी दीनहीन दशा दुर्दशा के विषय में अगर सवाल उठाता है तो वाजिब है, बहुत ही जायज़ है।
क्योंकि इस सभ्य समाज का वो भी हिस्सा हैं और इस सभ्य समाज को इन्हें भी जो है अपने समान तवज्जो देनी चाहिए। ये अलग बात है कि सभी के अपने अपने जीविकोपार्जन या व्यवसाय भिन्न है। तो <clears throat> यहाँ ये भी प्रश्न उठता है और एक स्त्री या वेश्या को अपनी स्वाधीनता और सत्ता के लिए समाज के सामने आगाज़ करने की भी आवश्यकता है। किंतु हम पाते हैं कि यह इनके जीवन का या इस समाज का कृष्ण पक्ष ही है, जिसमें स्त्री जाति का बहुत थोड़ा सा हिस्सा ही अपनी भागीदारी सुनिश्चित कर सका है। और इस बात पर मुझे जयशंकर प्रसाद की पंक्तियाँ याद आती हैं, जो कि आज बड़ी प्रासंगिक विशेष तौर पर स्त्रियों के लिए बन पड़ी हैं। तुम भूल गए पुरुष तो मोह में, कुछ सत्ता है नारी की भी, कुछ सत्ता है नारी की। तो <clears throat> स्त्री को अपने को दोहराने की आवश्यकता है, निश्चय ही वो एक परम सत्ता है। महादेवी वर्मा भी लिखती हैं कि नारी प्रकृति की परिपूर्ति है और नर उसका विधायक। नर नारी का अनुनंत रूप है। जीवन सत्ता का प्रधान आधार नारी है। बहुत ही श्रेष्ठ पंक्तियाँ नारी को समर्पित हैं महादेवी वर्मा की तरफ से ये। और आधुनिक युग के प्रखर चिंतक ओशो भी इस सृष्टि के मूल में स्त्री शक्ति को ही माना है और उनके अनुसार एक उक्ति है, उनका विचार है कि स्त्री चूकती नहीं है, पुरुष क्षीण हो जाता है, स्त्री क्षीण नहीं होती। आज आवश्यकता है स्त्री शक्ति को जागृत होने की और स्त्री शक्ति अथवा सत्ता के सामने सब क्षीण है, वह अद्वितीय है। उसे अपने आप को पहचानने की, अपने अंतस में झांकने की मात्र आवश्यकता है। उसका कोई मुकाबला या सामना नहीं कर सकता। आज के इस अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार के विषय रूपा जीवा विमर्श के अंतर्गत अगर मेरे से जाना जाए तो मैं इस विमर्श के अंतर्गत पुरुष, स्त्री और नपुंसक यानी कि तीनों को ही इसमें रखता हूँ। उसका कारण है क्योंकि तीनों ही मानव है और लिंग के आधार पर श्रेष्ठ, हीन कोई कैसे हो सकता है, ये मेरा मानना है। अतः लिंगाधारिक भेदभाव को मैं तो यही सिफारिश करूँगा कि इसको ख़त्म किया जाना चाहिए और सही मायने में 21वीं शताब्दी के पुरुष, स्त्री व अन्य जो हैं, ये आप सब भी परिचित हैं कि ये अब हार्ड मास के न रहकर इस्पात में ढल चुके हैं। हार्ड मास के होते तो इनकी भावनाएँ भी होती, इनके पास संवेदनाएँ होती और ये महसूस करते, किंतु आज की परिस्थितियों और विसंगतियों को देखते हुए ऐसा प्रतीत होता है कि स्त्री या जो इस हैं वो सभी के सभी तो नहीं, लेकिन किसी हद तक अगर विसंगतियों के मद्देनज़र हम देखें तो आज इस्पात हो चुके हैं, जिसमें न कोई संवेदना है, न भावनाएँ हैं। और एक इस्पात का जो अगर हम सामयिक परिदृश्य में देखें तो उसका जीवन भी लंबा जीवन है। मैंने पीछे अपनी एक समीक्षा में लिखा था कि मनुष्य का जो दिल है वो अब न तो शीशे का रहा, हार्ड मास का तो बहुत पहले ही छूट चुका है, वो फिर बाद में शीशे का रहा, फिर हमें हम कहा कि दिल पत्थर हो गया। लेकिन एक विद्वान ने लिखा कि अब इंसान का जो दिल है वो इस्पात का हो गया। वहीं से मुझे ये बात स्मरण हो पाई कि आज जो स्त्री और पुरुष हैं वो इस्पात में ढल चुके हैं। और आपको बता दें कि मनुष्य का जो दिल है उसकी सबसे लंबी अवस्था है, साढ़े चार सौ वर्ष वर्ष अवस्था मानी गई है। तो हम ये मान सकते हैं कि जो आने वाले साढ़े चार सौ वर्ष हैं ये इस्पात के हैं, जिनमें न कोई संवेदना है न भावनाएँ, और सब दाव पर लगा प्रतीत होता है। ये ये जो बाजार है, ये बाजार में जिसमें हम और आप सभी के सभी आते हैं, तो ये बाजार के साथ आप हम सब के सब जो हैं बाजार बन आगे बढ़ते जा रहे हैं। और यही कारण है स्त्री पुरुष संबंधों में विघटन की स्थिति का आना।
बहुत स्पष्ट ही जो है ना दिखाई देता है। और एक लास्ट में मैं आप सभी उपस्थित पटल पर उपस्थित सुधीजन से एक विनम्र एक आग्रह भी करना चाहता हूँ, इस विषय के संदर्भ में ही रख लीजिएगा इसको चाहें तो, कि <clears throat> जो स्त्री की यौनिकता को लेकर मुद्दा न बनाया जाए, बशर्ते उसकी अस्मिता, अस्तित्व, सम्मान और समानता पर विमर्श किया जाना चाहिए। हालाँकि वेबिनार पटल पर ऐसा सुनने को नहीं मिला, लेकिन फिर भी मैं अपनी तरफ से ये हिमाकत करता हूँ। और डॉक्टर संतोष खन्ना वरिष्ठ कवित्री हैं दिल्ली से, हाल ही में उनका भी एक उपन्यास आया है रोशनी, वो भी इस बात की पुष्टि करते हैं और सिफारिश भी करते हैं। और एक संवाद सुनिए आप, वो उसमें लिखती हैं कि एक स्त्री कहती है, यह देह मेरी है, मुझे इसका अपनी मर्जी से इस्तेमाल करने की आज़ादी हो, यह मेरी सेक्सुअलिटी है, इस पर कोई अंकुश क्यों हो। जब जब ये स्त्री अपने देह को लेकर इतनी उन्मुक्त है, अपनी सेक्सुअलिटी को लेकर इतनी आज़ाद है, तो मैं भी यहाँ इसी संदर्भ में ये सिफारिश करता हूँ कि फिर हमें इस पर अंकुश लगाने की और इस जिद्दोजहद में घुसने की आवश्यकता ही नहीं रहती। और इन्हीं शब्दों के साथ समय बहुत कम था, लेकिन मैं क्षमा प्रार्थी हूँ मंच से कि हो सकता है मैंने समय थोड़ा ज़्यादा ले लिया हो और आप सभी ने मुझे सुना, उसके लिए आप सभी का आभार ज्ञापित करता हूँ और आभार ज्ञापित करता हूँ उन सभी अन्य महानुभावों का जिन्होंने इस गहन, व्यापक और संवेदनशील विषय को विमर्श के लिए चुना और उनका उनका भी जिन्होंने इस एहतियात से <clears throat> मेरे वक्तव्य को सुना है। साथ में विशेष तौर पर डॉक्टर नरेश सिहाग, श्री NARENDER SONI जी का आभार ज्ञापित करता हूँ, जिन्होंने अपने कुशल संयोजन से इसे अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार गोष्ठी का आयोजन कर अहम भूमिका निभाई है और अनेक प्रबुद्ध विद्वानों।
का भी मैं आभार ज्ञापित करता हूँ और उनको सादर नमन भी करता हूँ, जिन्होंने विषय व्याख्यानों से इस कार्यक्रम को सफल बनाने में पूर्णतः सहयोग किया है और मेरे बाद भी करेंगे। और अध्यक्ष महोदय से महोदय को सादर प्रणाम करते हुए मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपने वक्तव्य को समाप्त करता हूँ। जय हिंद।